दोस्तों, ये जो आलीशान बिल्डिंग आपको दिख रही है, आपको शायद जानकारी हो, ये भारत में Pakistan की एम्बेसी है और इसमें जो पाकिस्तानी लोग रहते हैं उनके बच्चों को पढ़ाने के लिए जो स्कूल है वो भी भाई साहब इसी एम्बेसी के अंदर खोला गया था। मतलब अमीरी की इंतहा इसे कहते हैं भैया जी कि अपने बच्चों के लिए इन्होंने अपना खुद का स्कूल बना रखा था, लेकिन उस स्कूल में पढ़ाने वाले लोग भले ही भारतीय थे, लेकिन भैया स्कूल इनका खुद का था। पिछले सत्तर पचहत्तर सालों से वो स्कूल ऑपरेट कर रहा था भाई साहब, लेकिन आज हालत क्या है Pakistan की आपको पता है भैया जी, वहां तो खाने के लाले पड़े हुए हैं। तो भारत में स्थित जो Pakistan एम्बेसी है उसमें चल रहा जो स्कूल है उसमें करीबन तीस स्टूडेंट थे, तीस में से पच्चीस उन्होंने पहले ही भगा दिए कि भैया जी आप जो है भारत में ही जो स्कूल है वहां एडमिशन ले लो। और जो पांच बचे थे उनसे कहना है कि भैया जी इतने पांच स्टूडेंट के लिए थोड़ी हम स्कूल खोल के रखेंगे, इसलिए हम स्कूल को क्लोज कर रहे हैं, बंद कर रहे हैं। मतलब पहले इनके पास बहुत पैसा था भाई साहब, और आज देखिए हालत ऐसी है कि स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए स्कूल बंद करना पड़ रहा है अपनी एम्बेसी के अंतर्गत। और दोस्तों ये जो हालत है Pakistan की वो कोई भारतीय एम्बेसी से जुड़ी हुई नहीं है। पहले आप स्वयं देख लीजिए, साइबेरिया और अर्जेंटीना के जो एम्बेसी है Pakistan की, वहां भी इसी तरह के कदम उठाए जा रहे हैं। स्टाफ को सैलरी नहीं दे पा रहे, स्टाफ के खाने की व्यवस्था नहीं कर पा रहे, बंद कर रहे हैं। इतनी बुरी हालत है। और क्यों हो रही है? लोगों का कहना है सब Pakistan को आईएमएफ बेल आउट नहीं मिल रहा है। वो सब कारण नहीं है, कारण है Modi भैया जी। Modi जी के कारण Pakistan को पैसा नहीं मिल पा रहा है। और आज देखिए ऐसे दिन आ गए कि भारतीय एम्बेसी में स्कूल बंद करना पड़ रहा है। Pakistan ने भारत में स्कूल बंद कराया, वो बड़ी खबर नहीं बना है, लेकिन उससे Pakistan के ईगो को चोट लगी है, ईगो हर्ट हुआ है। इनका ईगो भाई साहब औकात से बड़ा था, चकनाचूर तो होना था, बस Modi जी का इंतजार था। इनकी कैलकुलेशन भाई साहब पचहत्तर सालों से सही चल रही थी, बस ये Modi साहब को कैलकुलेट नहीं कर पाए कि अचानक से ये Modi आ जाएगा और पूरा कबाड़ा कर देगा। इसलिए भैया Modi जी का साथ देना है। 2024 में आप देखिएगा Pakistan भारत में जो एम्बेसी है उस पर ताला डालेगा, वो भी अपनी मर्जी से।